हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel Codehelp. हम पहुंच चुके हमारे लेक्चर नंबर 98 पर। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Bridges के बारे में। हमारी Graph की सीरीज अभी चल रही है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसका नाम है ब्रिज, वो हम समझेंगे। ब्रिज होता क्या है, कैसे फाइंड आउट करना है, कैसे कोड करना है, कुछ डायरेक्ट करके दिखाओ, कुछ एग्जाम्पल दिखाओ, वो सब हम देखने वाले हैं और बहुत मज़ा आने वाला है। इंटरव्यूअर बहुत ज़्यादा ये पूछता है क्वेश्चन इंटरव्यूज़ में भी और ऑनलाइन टेस्ट के अंदर भी। सबसे पहले समझते हैं ब्रिज होता क्या है। मैंने कहा लेट से तुम्हारे सामने ये वाला Graph पड़ा हुआ है, तो एक ब्रिज एक ऐसी एज होती है जिसको रिमूव करने पर, एक ऐसी एज जिसको अगर मैं रिमूव कर दूं तो मेरे नंबर ऑफ कनेक्टेड कंपोनेंट जो हैं, मेरे नंबर ऑफ connected कंपोनेंट जो है वो इंक्रीज कर जाएंगे। लेट से मैं इस एज को रिमूव कर दूं, क्या मेरे number of connected component increase हुए? मैंने बोला नहीं हुए। लेट से अगर मैंने इसको रिमूव कर दिया, क्या इंक्रीज हुए? नहीं हुए। लेट से मैंने इस वाली एज को रिमूव कर दिया, क्या मेरे number of connected component increase हुए? मैंने बोला नहीं हुए। लेट से इसको कर दिया, मैंने बोला नहीं हुए। मैंने बोला लेट से इसको कर दिया, नहीं हुए। मैंने बोला लेट से इस वाली एज को कर दिया, आपने बोला हाँ भैया, एक कंपोनेंट ये बन गया, एक कंपोनेंट ये बन गया। इसी को ब्रिज कहते हैं। इस ही एज को मैं ब्रिज कह सकता हूं। तो ब्रिज की डेफिनेशन थोड़ी बहुत समझ में आई होगी। यहाँ पर भी डेफिनेशन आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है bridge in a graph. A bridge in any graph is defined as an edge which when removed makes the graph disconnected. कि एक ऐसी एज जिसको अगर मैं रिमूव कर दूं तो मेरा Graph डिस्कनेक्टेड हो जाता है, और more precisely increase the number of connected component in the graph. बात समझ में आती है, बात समझ में आती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखें तो ये Graph आपका बना पड़ा है। अगर यहाँ पे जीरो से फोर के बीच में जो एज है इसको रिमूव कर दें तो आपके दो कंपोनेंट में ही टूट जाएगा। पहला कंपोनेंट आपका जीरो वन टू वाला और सेकंड कंपोनेंट आपका थ्री फोर फाइव वाला। ठीक है, ये बात समझ में आती है। लेट से हम ब्रूट फोर्स की बात करें कि ब्रूट फोर्स के द्वारा मैं इसको कैसे सॉल्व करने वाला हूँ। मैंने बोला बहुत सिंपल है, आप हर एक एज को पकड़ो और चेक कर लो क्या वो एक ब्रिज है कि नहीं है। आपने हर एक एज को पकड़ना है, आपने हर एक एज को पकड़ना है और चेक करना है कि ब्रिज है या नहीं। कैसे पता लगेगा? मैंने बोला हर एक एज को पकड़ो और उसको रिमूव कर लो, और रिमूव करने के बाद DFS का यूज़ करके चेक कर लो कनेक्टेड कंपोनेंट कितने हैं, राइट। इससे आपको पता लग जाएगा। बट यहाँ पे ब्रूट फोर्स जा रहे हैं, हर एक एज को पकड़ के चेक करने की कोशिश करें, ब्रिज हो क्या तुम, ब्रिज हो क्या तुम, ब्रिज हो, इस प्रकार। ठीक है, तो ये ब्रूट फोर्स है। बट एक अच्छी अप्रोच मुझे चाहिए, एक अच्छा एग्जाम्पल मुझे चाहिए, तो उसके लिए मैं आपको एक और Graph बनाता हूँ और समझाता हूँ किस प्रकार इसको हम एक ऑप्टिमाइज वे में सॉल्व कर सकते हैं।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फटाफट एक छोटी सी अनाउंसमेंट करते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि हम टीयर टू टीयर थ्री कॉलेज के बच्चे होते हैं और ऑफ कैंपस में कुछ बिग एमएनसीज लाइक अमेजॉन से मैं अप्लाई करूं तो मैं इनिशियल फेज में स्टक कर जाता हूं, शायद मेरा रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट भी नहीं होता। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं रीलेवल के बारे में। Relevel is a platform by Unacademy और इसका आप अच्छी तरह पहले से जानते हैं। ये आपके लिए एक छोटा सा प्यारा सा पाँच दिन का इवेंट लेके आए हैं जहाँ पे companies like MoEngage, Wingify, Times Network, Hypto, इन सारी कंपनीज को आप एक्सेस कर सकते हैं just by giving a simple test, जो कि बिल्कुल फ्री है। और इसमें एक और अच्छी बात कि जो लीडर बोर्ड में लोग होते हैं उनको डेली प्राइजेस मिल रहे हैं, जैसे कि मैकबुक एयर, एप्पल वॉच वगैरह वगैरह वगैरह। प्राइजेस से हमें फर्क नहीं पड़ता भाई, हमें तो प्लेसमेंट चाहिए। मैंने बोला बहुत अच्छी बात है। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ देता हूँ प्रथम का। तो प्रथम भी आप ही की तरह एक coding में इंटरेस्टेड वाले बच्चे थे, उनका स्टार्टिंग से coding में इंटरेस्ट था, बट जो जॉब मिली वो लो पैकेज था, जो इंडिया में मेजोरिटी केसेस में होता है, जो पाँच से सात वाला जो ब्रैकेट होता है ना, उसके अंदर जॉब मिलती है। तो उनको मज़ा नहीं आया कि यार ये तो मुझे नहीं चाहिए, मुझे कुछ अच्छा चाहिए, मुझे कुछ तगड़ा चाहिए। उन्होंने क्या किया, री लेवल का फ्रंट एंड का टेस्ट दिया, वहाँ पर अपीयर हुए, उसको क्रैक किया और उन्होंने विंगीफाई के अंदर एक अच्छे पैकेज पर, एक हाई पैकेज पर जॉब ग्रैब कर ली। एक और अच्छी बात दिखाऊं, इनकी होर्डिंग्स लगी हुई है इनकी सिटी के अंदर, ठीक है, आपको दिख रही होगी यहाँ पे। बहुत अच्छी चीज़ है यार, अपने माता पिता को प्राउड किया, मुझ-, मुझे भी लगवानी है ये, <laughs> मैं भी टेस्ट दूंगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप टेस्ट देकर प्रूव कर सकते हैं अपनी सारी स्किल्स को और अपॉर्चुनिटी ग्रैब करके एक अच्छा पैकेज ले सकते हैं। आपको करना क्या है, आपको अपना स्लॉट बुक करना है, आपको एक टेस्ट देने का स्लॉट बुक करना है फर्स्ट से फाइव जून के बीच में। और अगर स्टैट्स की मैं बात करूं, टेस्टिमोनियल्स अगर आपको चाहिए तो री लेवल पिछले मंथ के अंदर डेली 36 लाख वर्थ की जॉब प्रोवाइड करता आ रहा है। यहाँ पर टेस्ट डिफरेंट डिफरेंट Categories के अंदर अवेलेबल हैं, जैसे कि front end, back end, full stack development, और कंपनीज पैकेज ऑफर कर रही है 10 से 15 लाख के बीच, राइट। तो यहाँ पर आपकी कॉलेज डिग्री मैटर नहीं करती, आपकी स्ट्रीम क्या है वो मैटर नहीं करता, यहाँ पर मैटर करता है आपके पास स्किल है या नहीं है, वो इंपॉर्टेंट है, ये बात समझ में आती है। तो ऐसी अपॉर्चुनिटीज पता नहीं बाद में आए या ना आए, ऊपर से फ्री भी है, तो अपना स्लॉट बुक कर लो, एक्सपीरियंस ले लो किस प्रकार चीज़ें हो रही हैं मार्केट के अंदर, और 2-3 जॉब ऑफर रख लो अपने पास, मन करे तो कोई ज्वाइन कर लेना, नहीं करे तो फ्लेक्स कर लेना।
मैंने कहा यहाँ से एज है, ये एज एज है, ये एक एज है, ये एक एज है, ये आपका नोड नंबर ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है। मुझे कुछ data structures की नीड होगी यहाँ पर, ठीक है। वैसे तो मैं एरे की ही यूज़ करने वाला हूँ, बट ठीक है, क्या क्या हमें चाहिए होगा वो आपको दिखा देता हूँ, आपको थोड़ी क्लैरिटी मिल जाएगी, ठीक है। तो हमने कहा कि हमने ये चार प्रक-, चार data structure बना लिए हमारे लिए, ठीक है। किसका क्या क्या यूज़ है अभी समझ लेते हैं, किसका क्या क्या यूज़ है अभी समझ लेते हैं फटाफट। मैंने बोला zero one two three four, zero one two three four, zero one two three four, zero one two three four. मैंने बोला इसका नाम है डिस्कवरी। डिस्कवरी का क्या मतलब है, लेट्स से आपका टाइमर जो है वो स्टार्टिंग में ज़ीरो है, स्टार्टिंग में आपका टाइम ज़ीरो है और आप इस नोड से स्टार्ट कर रहे हो। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आप इस नोड पे किस टाइम पर पहुंचे, आपने बोला भैया मैं टाइम ज़ीरो था और ज़ीरो टाइम पे मैं यहाँ पर पहुँच गया था, तो ये आपका डिस्कवरी टाइम हो गया। मैंने बोला अगले एरे का नाम है लो, इसका मतलब है अर्लीस्ट पॉसिबल टाइम, कि सबसे अभी लेट से आपने यहीं से स्टार्ट किया, अर्लीस्ट पॉसिबल टाइम क्या हो सकता है जीरो तक पहुंचने का, आपने बोला भैया जीरो ही है अभी तक, तो आगे कुछ और बन जाए तो बात अलग है, ठीक है। जैसे टू पे अगर आप देखें तो यहाँ पे लेट से जीरो था, यहाँ वन था, यहाँ टू था, बट अगर मैं यहाँ से ये वाला पाथ फॉलो करता तो शायद मेरा पा-, शायद मेरा जो, अ, लो वाला टाइम है, अर्लीस्ट पॉसिबल टाइम, वो कुछ अलग होता। एक्सप्लोर कर लेंगे अभी एग्जाम्पल के अंदर, ठीक है। स्टार्टिंग में लेट से सब कुछ माइनस वन है, मैंने बोला थर्ड पेरेंट ट्रैक करने के लिए कि किस नोड का पेरेंट कौन है, मैंने बोला स्टार्टिंग में सब माइनस वन है। और फोर्थ मैंने बोला विजिटेड ट्रैक करने के लिए कौन कौन सी नोड विजिटेड हो चुकी है, कौन कौन सी नोड विजिट हो चुकी है। तो मैंने कहा स्टार्टिंग में मेरा टाइम जीरो है और मैं इस नोड से स्टार्ट कर रहा हूँ, तो मेरे इस नोड तक पहुंचने का टाइम, मेरा डिस्कवरी टाइम क्या हो जाएगा, मेरा डिस्कवरी टाइम जीरो हो जाएगा। और क्या मैं स्टार्टिंग में कह सकता हूँ मेरा अर्लीस्ट पॉसिबल टाइम भी अभी के सिनेरियो के हिसाब से जीरो है? हाँ ठीक है। तो मैंने इन दोनों को अपडेट कर दिया और ये नोड विजिट हो चुकी है, तो मैंने इसको ट्रू भी मार्क कर दिया, ठीक है। ये बात समझ में आती है। मैंने बोला लेट सेट, अब टाइमर को आगे बढ़ा दिया, टाइमर वन हो चुका है। अब मैं जीरो से लेके वन वाले नोड तक पहुंच चुका हूं, तो मेरी वन वाले नोड को विजिटेड मार्क कर दो, ठीक है। मेरी वन का पेरेंट जो है वो जीरो मार्क कर दो, ठीक है। अब बताओ मुझे कि वन नोड तक पहुंचने का डिस्कवरी टाइम और लोवेस्ट पॉसिबल टाइम क्या है। आपने बोला ठीक है डिस्कवरी टाइम तो ठीक है, क्या पहुंचे वन पे, और लोवेस्ट भी स्टार्टिंग में यही कह सकता हूँ। मैंने कहा ठीक है, तो इनको आपने वन वन मार्क कर दिया, बढ़िया। इसके बाद आपने बोला कि वन से टू तक जाता हूँ। इसके बाद आपने क्या बोला कि वन से टू तक जाता हूँ, उससे पहले टाइम अपग्रेड हो गया, आप वन से टू तक गए, आपने बोला ठीक है टू को विजिट मार्क कर दो और टू का पेरेंट जो है वन मार्क कर दो। अब टू तक पहुंचने का डिस्कवरी टाइम क्या है, टू है, और क्या मैं सकता हूँ उसकी स्टार्टिंग में लोवेस्ट जो टाइम है वो भी टू होगा, हाँ ठीक है। तो आपने टू मार्क कर दिया, आपने टू मार्क कर दिया। अब टू से आप ट्राई करते हो जीरो तक पहुंचने का, बट जीरो तो ऑलरेडी विजिटेड है। ध्यान सुनो, आपने टू से ट्राई किया जीरो तक पहुंचने का, बट जीरो वाला नोड ऑलरेडी विजिटेड है, तो इसका मतलब मेरे दोस्त ये एक प्रकार की बैक एज है। तो बैक एज वाले केस को कैसे हैंडल करना है, इसका मतलब ये कि मैं जो ज़ीरो है ज़ीरो से टू तक भी पहुंच सकता था, एक और तरीका था टू तक पहुंचने का, तो मुझे टू के अर्लीस्ट पॉसिबल टाइम को अपग्रेड करना पड़ेगा। डिस्कवरी टाइम तो सेम ही रहने वाला है, but earliest possible time upgrade हो सकता है क्योंकि टू तक पहुंचने का एक और पाथ है, राइट। मैं जीरो से भी टू तक पहुंच सकता था। तो मैंने बोला जब भी तुम्हारा बैक एज वाला केस आएगा you have to make sure कि आपने लो ऑफ नोड को अपडेट किया हुआ है। इस केस में नोड जो है वो टू है, किस पर अपडेट करेंगे, मैंने बोला minimum of low of node comma discovery time of neighbour, right. तो इस पर आपने क्या बोला कि मैंने इस टू को अपडेट कर दिया इस जीरो के साथ, तो आपने क्या किया लो ऑफ टू को अपडेट कर दिया जीरो के साथ, तो आपको ये बैक एज वाली एक कंडीशन मिल जाती है, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली क्या हुआ, अभी तक तो जो टू आया हुआ था वो कहाँ से आया था, वो इस वाले पाथ से आया था, ऐसे आए थे आप, बट जैसे ही आपको एक बैक एज मिली आपको पता लगा कि एक और तरीका था टू तक पहुंचने का, यानी कि मैं लो ऑफ टू को अर्लीस्ट पॉसिबल टाइम को अपग्रेड कर सकता हूँ, तो आपने इस फॉर्मूले के द्वारा उसको अपग्रेड कर दिया। बात समझ में आती है, वेरी गुड। अब एक और तरीका है कि भैया अब चलो ये वाली एज तो हो गई, अब टू से वन तक भी तो जा सकते हैं। मैंने बोला टू से वन तक जा सकते हैं, बट आपने चेक किया कि अगर आपका नेबर जो है वो आपका ही पेरेंट है, ओ हो हो यहीं से तो वापस आए थे, यहीं से तो नीचे आए थे, यहीं से वापस जा रहा हूँ मैं, ऐसे तो मैं समझे? तो आपने क्या बोला, इस केस को मुझे इग्नोर कर देना है। चलो ये वाला केस भी आपने हैंडल कर लिया, ठीक है, रिटर्न कर गए। अब आप आगे वापस रिटर्न करके नोड नंबर वन पे, एक चीज़ का ध्यान रखना, जब भी आप रिटर्न करते हो, while returning you have to make sure कि आपने इस पर्टिकुलर नोड के लो वैल्यू को अपडेट किया है। क्यों करना पड़ेगा? हो सकता है कि आप जिस नोड पे बैठे हैं उसका जो चाइल्ड है वो एक बैक एज बनाता हो। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि आपके चाइल्ड का लो अपडेट हो गया। इससे ये होगा कि आपके चाइल्ड का लो अपडेट हो गया। अगर आपके चाइल्ड का लो अपडेट हो जाता है तो आपके पास एक और तरीका है वन वाले नोड तक पहुंचने का, आप इस, आपको इसके लो को भी अपडेट करना पड़ेगा। तो आपने बोला ठीक है, इसके लो को अपडेट करता हूँ। आपने बोला लो ऑफ नोड, यहाँ पर नोड जो है वन वाली नोड को दर्शाता है। आपने बोला minimum of low of node comma low of जो भी आपका चाइल्ड है, चाइल्ड यहाँ पर टू है। क्या बात समझ में आती है? इस प्रकार आपने इस वन को भी जीरो में अपडेट कर दिया, ये भी जीरो हो जाता है। इस प्रकार आपने लो को अपडेट कर दिया। पर एक चीज़ और ध्यान रखनी है, आपको ये भी चेक करना पड़ेगा कि क्या ये जो एज थी, क्या ये ब्रिज है या नहीं है, राइट। तो आपको ये चेक करना है क्या जो एज है वो ब्रिज है नहीं। ब्रिज कैसे चेक करोगे आप? To check bridge what to do, कि, कि अगर लो ऑफ नेबर, जैसे इस केस में नेबर कौन है, टू है, is greater than discovery time of node, इसके बाद नोड कौन है, नोड आपका वन है, तो भैया आपका ब्रिज प्रेजेंट है। तो आपने यही कंडीशन यहाँ पर लगाई। लो ऑफ नेबर क्या है, जीरो है जी, जीरो है। क्या जीरो ग्रेटर देन है डिस्कवरी ऑफ नोड, यानी वन। मैंने बोला फॉल्स, तो ठीक है, इसका मतलब ये वाली एज जो है ये आपका ब्रिज नहीं है। अगर ये ट्रू हो जाता तो मैं इसको ब्रिज मान लेता। क्या ये बात हमें समझ में आती है? ठीक है, अब सवाल ये है कि ये कंडीशन क्यों काम करती है। मैंने बोला ध्यान से देखो, आपने बोला low of neighbour is greater than discovery of node. Okay okay, क्या मतलब इस बात का? इस बात का मतलब ये है कि आपका जो नेबर है उस नेबर तक पहुंचने का ये सिर्फ इकलौता तरीका था, उस नेबर तक पहुंचने का ये सिर्फ इकलौता तरीका था, तभी ये बड़ा है। अगर इकलौता तरीका नहीं होता, अगर ये इकलौता तरीका नहीं होता तो किसी और नोड ने जो कि बैक एज के थ्रू आई होती उसने इसके लो को अपडेट कर दिया होता, है ना। किसी और नोड ने जो कि बैक एज के थ्रू आई होती उसने इसके लो को अपडेट कर दिया होता और इसकी लो के वैल्यू कम आ गई होती। बट क्योंकि कम नहीं है, यानी यहाँ तक पहुंचने का ये इकलौता तरीका था। दोबारा समझते हैं, हमने बोला कि low of neighbour greater than discovery of node, यानी इसका लो इसके डिस्कवरी से अगर बड़ा हो जाए, इसका मतलब है कि टू तक पहुंचने का इकलौता ही तरीका है, दैट इज वाया वन। ठीक है, अगर ऐसा नहीं होता, अगर और भी तरीके होते, यानी कोई ना कोई बैक एज बनी होती, कोई ना कोई बैक एज बनी है तो टू की लो वाली वैल्यू जो है वो अपडेटेड होती, टू की लो वाली वैल्यू अपडेटेड होती और ये वाली कंडीशन ही फॉल्स आ जाती, ब्रिज ही नहीं बनता, राइट। सो इस केस में तो हमने बोला चलो ब्रिज नहीं है। जब हम ये वाले केस में आते हैं तो वापस हमने सेम चीज़ चेक करी होगी रिटर्न करते हुए, है ना। पहले तो हमने इसको अपडेट करने की कोशिश की होगी इस वाले फॉर्मूले के द्वारा, पर चलो ठीक है जीरो ही आएगा क्योंकि इसके नेबर के पास भी यहाँ पे जीरो पड़ा हुआ है। उसके बाद आपने चेक किया यार क्या ये जो एज है, क्या ये एज जो है वो बैक वो ब्रिज है? तो आपने चेक किया कि लो ऑफ नेबर और discovery of node. Low of neighbour कौन है, यहाँ पे नेबर कौन है, नेबर ये रहा भैया, तो ये आ गया zero greater than discovery of node. Discovery क्या है, जीरो, ठीक है, जीरो ग्रेटर देन जीरो होता है, आंसर है फॉल्स। तो ये भी ब्रिज नहीं है, ये भी ब्रिज नहीं है। इसके बाद क्या हुआ, चलो आप जीरो पे आ चुके हो, आपने बोला कि टाइमर को इंक्रीमेंट कर दो, टाइमर को इंक्रीमेंट कर दिया, आप जीरो से थ्री की तरफ आने की कोशिश कर रहे हो, आपने थ्री को वेस्टेड मार्क कर दिया और थ्री का पेरेंट आपने जीरो बना दिया। अब आपने बोला कि थ्री का डिस्कवरी टाइम क्या होगा, थ्री का डिस्कवरी टाइम स्टार्टिंग में थ्री होगा और लोएस्ट पॉसिबल टाइम भी थ्री ही होगा, तो आपने इसको थ्री कर दिया और आपने इसको भी थ्री ही कर दिया। बहुत बढ़िया, ये बात समझ में आती है। इसका टाइमर जो है वो फोर हो गया और आप थ्री से फोर की तरफ आ गए, आपने इसको ट्रू मार्क कर दिया, आपने इसका पेरेंट थ्री कर दिया, आपने पूछा यहाँ तक यहाँ फोर तक पहुंचेगा डिस्कवरी टाइम और लोएस्ट पॉसिबल टाइम क्या होगा, आपने बोला फोर कोमा फोर, आपने इसको फोर मार्क कर दिया और आपने इसको भी फोर मार्क कर दिया। जब आप यहाँ से वापस रिटर्न कर रहे हैं फोर से, जब आप फोर से वापस रिटर्न कर रहे हैं तो आप पहुँच गए कहाँ पर, थ्री पर। थ्री के आपने लो को अपडेट करने की कोशिश करी, थ्री के आपने लो को अपडेट करने की कोशिश करी इस प्रकार कि भैया ये इस प्रकार अपडेट कर लेता हूँ, तो आपको दिखा कि नहीं यार इस प्रकार तो अपडेट नहीं हो रहा, इस प्रकार तो अपडेट नहीं हो रहा, क्योंकि आपने देखा कि यार इसका चाइल्ड तो ये है, तो ठीक है ये ऑलरेडी थ्री है तो चेंज तो नहीं हो रहा भैया, पर मैं इसको ऊपर वाले से कंपेयर करके तो कर सकता हूँ ना। मैंने बोला भाई कंडीशन बता तो रखिए, अगर पेरेंट तो इग्नोर करके भाग जाओ, ठीक है, तो ये तो नहीं हुआ। बट क्या हम इस एज को चेक कर सकते हैं, क्या ये ब्रिज है या नहीं, ये तो चेक करना पड़ेगा। इसके लिए क्या करना है कि low of neighbour discovery of node, ठीक है, इसका लो क्या है चार, चार greater than discovery of node, इसकी डिस्कवरी क्या है तीन। क्या ये कंडीशन ट्रू है? आपने कहा जी भैया ये कंडीशन ट्रू है, इसका मतलब, इसका मतलब ये वाली जो एज है यही एज आपकी ब्रिज थी। इस प्रकार आपने ब्रिज फाइंड आउट कर लिया एक ग्राफ के अंदर, ठीक है। ध्यान से देखो कुछ कंडीशन है उनके आधार पर हमने पूरी चीज़ कर ली है यार, ठीक है। हमने क्या बोला कि हमें डिस्कवरी टाइम मेंटेन करना है, हमें lowest possible discovery time maintain करना है, हमें पेरेंट मेंटेन करना है, विजिटर मेंटेन करना है। इसके लिए बनाने की नीड नहीं है, इसको हम वेरिएबल के द्वारा भी कर सकते हैं। हमने यहाँ पे देखा देखा एक बैकेज का कॉन्सेप्ट है, बैकेज के कॉन्सेप्ट है मुझे अपने लो को अपग्रेड करना है कि यार इस नोड तक मैं किसी और नोड के द्वारा भी पहुंच सकता हूँ और वहाँ मेरा लोएस्ट पॉसिबल टाइम तो डिक्रीज हो जाएगा या फिर अपडेट हो जाएगा, राइट, ये चीज़ हो गई। उसका हमने क्या बोला कि लेट से मैं किसी रिकर्सिव कॉल से वापस आता हूँ, रिटर्न करता हूँ, तो वहाँ पर मुझे अपने लो को अपडेट करना पड़ेगा। भैया क्यों अपडेट करना पड़ेगा? क्योंकि हो सकता है जो मेरा चाइल्ड है वो एक बैक एज के थ्रू कनेक्टेड हो किसी और से, अगर वो बैक एज के थ्रू कनेक्टेड है किसी और से तो उसका लो अपडेट हो जाएगा। अगर उसका लो अपडेट हो गया तो मुझे भी अपना लो अपडेट करना पड़ेगा, क्योंकि मैं भी उस एज के थ्रू, मतलब जो मेरा चाइल्ड था उस एज के थ्रू तो पाथ आ सकता था ना मेरे पास, राइट, उस तरीके से। और हर एज को मैं चेक कर रहा हूँ, जब भी रिटर्न करता हूँ, जब भी मैं रिटर्न करता हूँ हर एज को चेक कर लेता हूँ कि क्या यार इस ये जो एज है ये ब्रिज है या नहीं, वो इस कंडीशन के द्वारा। अब ये कंडीशन क्यों काम करती है, वाई, वो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। तो इस प्रकार हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे। फटाफट इसको कोड करते हैं, हमारे पास गिनती के पंद्रह मिनट है, हमारा कैमरा से पंद्रह मिनट दिखा रहा है हमें, तो फटाफट सॉल्व करते हैं। हमने बोला ये रहा क्वेश्चन, इस प्रकार, इस प्रकार मुझे आउटपुट देना है। पहला काम मैंने बोला एडजेसेंसी लिस्ट बनाना मेरा पहला काम है। हमने बोला unordered map of int comma list int A D J. हमने बोला एक लूप चलाओ for int I is equal to zero, I less than edges dot size, हमने बोला पहले, पहली वाली नोड निकाल लो, वो निकलेगी एजेस ऑफ आई ज़ीरो, ठीक है। फिर हमने कहा कि वी भी निकाल लो, वी निकलेगी आई कॉमा वन से। हमने बोला कि A D J of U dot push back V इस प्रकार, और सेम हमने इसका उल्टा कर दिया कि वी से यू भी एक एज बना दो। इस प्रकार हमने एडजेसेंसी लिस्ट बना ली। हमने कुछ को data structure यहाँ पे इंक्रीमेंट करने, इनिशियलाइज करने वो बना लेते हैं। हमने टाइमर जो है वो जीरो बना दो। हमने बोला एक वेक्टर जो है वो बना लो। किसके लिए बनाना है वेक्टर? वेक्टर बनाना है जी आपको डिस्कवरी टाइम के लिए। इसकी लेंथ जो है एन है, एन यहाँ पर वी है, ठीक है। हमने सेम उसी प्रकार बोला कि डिस्कवरी का बनाना था, एक मुझे लो का बनाना था, और पेरेंट चलो स्टार्टिंग में, चलो उसकी नीड नहीं है, बट चलो पेरेंट जो स्टार्टिंग में माइनस वन ले लिया। और एक और चीज़ थी विजिटेड बनाना है, तो मैंने बोला एक अनऑर्डर्ड मैप बना दो जो कि इंट कॉमा बूल टाइप का होगा। इसका हमने नाम दिया विजिटेड। बहुत बढ़िया, unordered map int comma bool type का, ठीक है। हमने बोला स्टार्टिंग में इनको इनिशियलाइज करा दो, for int i equal to zero, i less than v, i plus plus. हमने बोला कि यार बहुत सिंपल है, D I S C of I is equal to minus one. हमने कहा कि low of I is equal to minus one, और बाकी सब तो चलो ठीक है। इसके बाद हमने कहा कि चलो DFS करते हैं, चलो DFS करते हैं। हमने बोला कि सारी नोड के लिए लगाना होता है, int i is equal to zero से लेके i less than v i plus plus, जैसे हमने पहले DFS सीखा हुआ है। इसके अंदर क्या करना होता है, इफ नॉट विजिटेड, अगर आपकी नोड जो है वो विजिटेड नहीं है तो उस केस में आप DFS को कॉल कर दो। DFS के अंदर आपने नोड भेज दिया, नोड का पेरेंट भेज दिया, टाइमर भेज दिया, आपने डी I S C भेज दिया, आपने लो भेज दिया, आपने रिजल्ट भेज दिया, आपने एडजेसेंसी लिस्ट भेज दी, और यहाँ पर आपने रिटर्न कर दिया रिजल्ट को। भैया रिजल्ट क्या है, मैंने बोला अभी बना देते हैं। हमें इस टाइप का ऑब्जेक्ट रिटर्न करना है तो हमने इसको रिटर्न कर दिया। बहुत बढ़िया, ठीक है। इस प्रकार अभी भी हमारे पास बारह मिनट हैं, अभी तो हमने कुछ लिखा ही नहीं कोड। हमने बोला वॉइड DFS, इसके अंदर हमने क्या क्या पास किया, इसके अंदर हमने नोड पास किए, कॉमा इंट पेरेंट पास किया है, कॉमा इंट टाइमर पास किया है, नोड पेरेंट टाइमर और फिर डी I S C हमने इसके अंदर ये पास कर दिया, हमने इसके अंदर लो पास कर दिया, लो पास करने के बाद रिजल्ट पास कर दिया, और एडजेसेंसी लिस्ट पास कर दी। मार्क कर दो ट्रू, जैसे हम बेसिकली करते हैं आ, किसके अंदर, DFS के अंदर, कि भैया वेस्टेड जो है, वेस्टेड पास नहीं किया क्या हमने, हमने वेस्टेड पास नहीं किया लगता है, हमने वेस्टेड पास नहीं किया, वेस्टेड पास कर लेते हैं फटाफट।
मतलब वेस्टेड को जो है आप ट्रू बार ट्रू कर दें, wasted of node is equals to true. और आपने क्या बोला कि जो भी मेरे स्टार्टिंग में टाइम्स हैं, डिस्कवरी टाइम हो या फिर लो वाला टाइम हो, दोनों स्टार्टिंग में जो है वो टाइमर के इक्वल ही होंगे, टाइमर को इंक्रीमेंट कर देना स्टार्टिंग में, ठीक है। इसके बाद आपने बोला कि सारी एडजेसेंट नोड पे चलता हूँ, auto neighbour belongs to A D J of node, simple है। पहली चीज़, अगर आपका नेबर जो है, अगर आपका नेबर जो है वो पेरेंट के इक्वल है तो इस केस में मुझे इग्नोर करना है, तो मैंने बोला कंटिन्यू, अगले इटरेशन में चले जाओ। अगला, अगर आपकी नोड जो है वो वेस्टेड ही नहीं है, अगर अगर नॉट वेस्टेड ऑफ नेबर है, अगर आपकी नेबर वेस्टेड ही नहीं है तो अलग प्रोसेसिंग होगी, एल्स अलग। एल्स वाला केस कौन सा है कि वो वेस्टेड है, अगर वो ऑलरेडी वेस्टेड है और आपके पेरेंट भी नहीं है, इसका मतलब क्या है वो, इसका मतलब वो एक बैक एज है। बैक एज की फॉर्मूला मैं आपको क्या बताया, बैक एज के लिए क्या करना है, आपको जो भी नोड है उसके लो को अपडेट करना है, लो ऑफ नोड। और हम देख लेते हैं बाकी क्या लिखा था हमने। हमने कहा था बैक एज केस में discovery of neighbour, D I S C of N B R, ठीक है। इस प्रकार अगर नॉट वेस्टेड है तो हम क्या करते हैं, DFS के लिए कॉल मार देते थे आगे, DFS ऑफ नोड कौन है इस बार, आपका नेबर, आपका नेबर, पेरेंट कौन है आपका, पेरेंट है आपकी नोड, टाइमर क्या है, टाइमर चला गया जी, डी I S C चला गया, लो चला गया, रिजल्ट चला गया, एडजेसेंसी लिस्ट और मेरा वेस्टेड वाला data structure. जब आप कॉल से वापस आते हैं आप क्या करते हैं, लो को अपडेट करते हैं सबसे पहले, तो low of node is equals to minimum of low of node, ये हमने देखा था अभी, कॉमा आपका लो ऑफ जो भी आपका नेबर था, ठीक है, ये कर दिया। और हम चेक करते हैं क्या पर्टिकुलर एज है, क्या पर्टिकुलर एज जो है वो ब्रिज है या नहीं, वो ब्रिज है या नहीं, वो कैसे चेक करते हैं, उसके लिए आपने फॉर्मूला लिखा था इफ लो ऑफ नेबर जो है वो बड़ा है किससे, discovery of, discovery of node से, इसी प्रकार लिखा था हमने, चेक कर लेते हैं, हाँ जी बिल्कुल ये लिखा हुआ है। इस केस के अंदर आपने क्या बोला, ब्रिज प्रेजेंट है, अगर ब्रिज प्रेजेंट है तो मुझे रिजल्ट के अंदर आंसर डालना है, तो मैंने आंसर बना लिया, vector int answer, answer dot push back, इसमें क्या डाला आपने, पहले तो नोड डाल दिया, फिर आंसर डॉट पुश बैक, इसमें क्या डाला एक तो फिर नेबर डाल दिया, और आपने इस आंसर को रिजल्ट के अंदर डाल दिया, रिजल्ट डॉट पुश बैक, ये आपका नेबर के अंदर चला गया। आई थिंक इतने में कोड चलना चाहिए। फटाफट आप जो चीज़ इंक्लूड की गई हैं, जो जो चीज़ें यूज़ की गई हैं उनको इंक्लूड कर देता हूँ। अनऑर्डर्ड मैप, अन यहाँ पर लिस्ट, फटाफट चलाते हैं, छोटी मोटी जो गलतियों को ठीक करते हैं। सात मिनट के अंदर उन्होंने ऐसे कोड कर दिया, ये कुछ कुछ गलतियाँ होंगी वो ठीक कर दें फटाफट। हमने बोला एन बी आर, यहाँ पर एन बी आर के आगे हमने ब्रैकेट की गलती करी है, ओके ये लो, ठीक है, और बताओ क्या गलती है, और बताओ फटाफट फटाफट। हमने बोला result dot push back N B R, हमने यहाँ पे एन बी आर थोड़ी पुश करना है, आंसर पुश करना है। और चेक करते हैं, और चेक करते हैं। हमने बोला line number, line number, line number, for loop में गड़बड़ है, फॉर लूप में गड़बड़ है, for int I is equals to this. Run करो, रन करो, रन करो। हमने बोला करेक्ट आंसर, हमने बोला सबमिट करके देखो, सबमिट करके देखो, और ये आ गया टाइम लिमिट एक्सीड। छोटे से कहने की गलती करके फटाफट चेक करते हैं। हमने बोला नोड पास कर दी, पेरेंट पास कर दी, टाइमर पास कर दिया, डीएससी पास कर दिया, लो पास कर दिया, रिजल्ट एडीजे को बाय रेफरेंस पास कर देते हैं और फिर सबमिट करते हैं दोबारा, फिर सबमिट करते हैं दोबारा, चेक करो, चेक करो, चेक करो, करेक्ट आंसर आ गया। कभी कभी ऐसा होता है, ठीक है, आप बाय रेफरेंस पास करा करो, आपका टीएल हट जाएगा। छोटा सा प्यारा सा कैच पकड़ लिया आपने, ठीक है। तो इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, कोड करके सारी एरर को ठीक करके नियरली आठ मिनट के अंदर हमने सॉल्व कर दिया। पंद्रह मिनट का हमारे पास टाइम था कोड करते हुए, वेरी गुड। ध्यान से करते हैं क्या किया हमने, बोला कि एक एडजेसेंसी लिस्ट प्रिपेयर करते हैं, तो यहाँ पे हमने एडजेसेंसी लिस्ट बना ली, ठीक है। फिर यहाँ पे जितने भी data structure हमने अपने अप्रोच में देखे थे, हमने टाइमर का data structure नहीं है, वेरिएबल है, हमने टाइमर बनाया था, हमने डिस्कवरी टाइम बनाया था, हमने लोवेस्ट पॉसिबल डिस्कवरी टाइम या अर्लीस्ट टाइम निकाला था, पेरेंट था और विजिटेड वाला एरे था, ये सब बना लिया हमने, ठीक है। हमने सबको स्टार्टिंग में माइनस वन से इनिशियलाइज कर दिया, ठीक है। फिर हमने बोला चलो DFS स्टार्ट करते हैं। अब DFS जब हमने पढ़ी थी, हमने पढ़ा था कि यार बहुत सारे कॉम्पोनेंट हो सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पोनेंट हो सकते हैं Graph के अंदर। तो हमने उसी प्रकार से लूप लगा दिया और बोला कि अगर कोई भी नोड विजिटेड नहीं है तो उसके लिए DFS कॉल कर दो। DFS कॉल करी, हमने बोला उस नोड को विजिटेड मार्क करो, सबसे पहले तो विजिटेड मार्क कर दिया। अब उस नोड का जो डिस्कवरी टाइम है और जो लोवेस्ट पॉसिबल डिस्कवरी टाइम है उसको भी इनिशियलाइज कर दो टाइमर के द्वारा, ठीक है। तो टाइमर को इंक्रीमेंट कर देना, ठीक है। हमने उस नोड के सारे के सारे नेबर निकाले। हो सकता है कि वो नेबर जो पेरेंट हो, अगर वो पेरेंट है तो मुझे उसको इग्नोर करना है। हो सकता है जो नेबर है वो विजिटेड नहीं है, अगर वो विजिटेड नहीं है तो DFS में क्या करते थे हम, उसके लिए DFS कॉल करते थे। DFS कॉल कर दी, जब वहाँ से वापस आ रहे हैं we have to make sure कि हमने लो को अपडेट किया है। लो को क्यों अपडेट करना है, क्योंकि हो सकता है कि जो मेरा चाइल्ड था, हो सकता है जो मेरा जो नेबर था वो किसी बैक एज के द्वारा कनेक्टेड हो। अगर वो किसी बैक एज के द्वारा कनेक्टेड है तो, या फिर वो चाइल्ड या फिर उसके नीचे जो सब ग्राफ है वो किसी बैक एज के द्वारा कनेक्टेड है तो क्या होगा, तो उसका लो अपडेट हो जाएगा। अगर उसका लो अपडेट हो चुका है तो मुझे अपना खुद का लो भी अपडेट करना पड़ेगा, क्योंकि मेरा earliest possible time to reach भी चेंज हो सकता है उसके द्वारा। तो मैंने अपने लो को अपडेट कर दिया। फिर हैव टू चेक कि जिस एज पे मैं खड़ा हूँ क्या वो एज एक ब्रिज है या नहीं। वो कैसे पता लगेगा, मेरे लो ऑफ नेबर और डिस्कवरी ऑफ नोड को चेक करके, कंपेयर करके। ये ऐसा क्यों, ये काम क्यों कर रहा है, वो हमने डिस्कस कर लिया ऑलरेडी, राइट। हमने अपने आंसर को यहाँ पे स्टोर करा लिया। थर्ड केस एल्स कि वो नोड ऑलरेडी विजिटेड है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि नोड जो है वो ऑलरेडी विजिटेड है, एंड वो पेरेंट भी नहीं है। तो ऐसी नोड जो ऑलरेडी विजिटेड है वो जो आपकी पेरेंट भी नहीं है, यानी कि आप बैक एज की बात कर रहे हैं, आपको एक बैक एज मिल गई। अगर बैक एज मिलती तो मुझे क्या करना है, मुझे अपने lowest possible time to reach को अपडेट करना है। तो मैंने अपने lowest possible time to reach को अपडेट कर दिया, किसके द्वारा, जिससे भी कनेक्टेड है उसका डिस्कवरी टाइम के द्वारा, राइट। तो मैंने ये वाला काम भी कर दिया, मेरा काम हो गया। इस प्रकार मैंने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। अगर यहाँ पर ध्यान से देखें तो DFS की जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है वो यहाँ पर लग रही है, तो मैंने बोला time complexity O of N plus E, जैसे इस केस में एन तो है नहीं, वी है, तो वी प्लस ई लिख देना। और space complexity linear, again linear, right. इस प्रकार आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। तो इस वीडियो में इतना ही। आप कमेंट सेक्शन में बता के जाना कि आपको कैसा लगा, समझ में आया कि नहीं आया, आया तो क्यों आया, नहीं आया तो क्यों आया, क्यों नहीं आया। और मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाइम क्या हो रहा है अभी, अभी टाइम हो रहा है आज तो शाम को ही कर रहे हैं एट थर्टी फाइव, ठीक है। और अभी शायद नौ बजे तक आपको वीडियो देखने को मिल जाए। धन्यवाद, बाय बाय।